है हो है Aankhon Mein Base Ho Tum, तुम्हें दिल में छुपा लूंगा, जब चाहो तुम्हें देखूं आईना बना लूंगा, Aankhon Mein Base Ho Tum. Palkein Ho Khuli Ya Bandh सनम, तेरी तस्वीर दिखाई दे, मेरा नाम पुकारे जब कोई, मुझे तेरा नाम सुनाई दे। हो Dil Gaya Haanthon Se अपने एक जरा सी बात में, हम तो पागल हो गए प्यार की शुरुआत में।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिलीप और एक बार फिर आपका हमारे YouTube channel Roz Ek Film में स्वागत है। पिछली बार जब हमने फरेब फिल्म पर बात की थी तो मैंने आपको याद दिलाया था कि वो फिल्म जो है, जिस फिल्म के ऊपर बेस्ड है, उसी फिल्म पर एक और फिल्म बनी थी और उस फिल्म का नाम था टक्कर। तो आज जो है हम Takkar Film Ke Gaanon पर बात करेंगे। ये 1995 की रिलीज फिल्म थी और Sunil Shetty, Naseeruddin Shah और Sonali Bendre की इसमें लीड भूमिका थी। इसका म्यूजिक दिया था अनु मलिक ने। ये कसेट जो मेरे पास है ये दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे की पैकिंग है। छब्बीस रुपए का ये एल्बम था और ये उन चुनिंदा एल्बम्स में से है जिसकी कंडीशन आज भी साबुत है। बहुत शानदार तरीके से ये एल्बम हमारे पास रखा हुआ था। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इस कैसेट की जो डिटेलिंग है वो दिखा दूं। आ, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो कैसेट है ये टिप्स पर आया था और 1994 का कैसेट का डिज़ाइन कैसे होता था आप देख सकते हैं। ये ब्लैक कवर पीछे की जानिब इस पर टिप्स लिखा हुआ है, Tips cassettes and records company. जैसे कि आप सामने की तरफ देख सकते हैं Sunil Shetty, Sonali Bendre बीच में और एक और Naseeruddin Shah है। ये फिल्म जो है Bharat Rangachary ने डायरेक्ट की थी। आ, कुछ लेट लतीफ़ी हुई थी इस फिल्म को रिलीज़ होने में, एक से डेढ़ साल का टाइम लगा था रिलीज़ होने में, क्योंकि आ, Bharat Rangachary जो है उस समय कैंसर से फाइट कर रहे थे और अफसोस की बात है कि इस फिल्म के रिलीज़ से कुछ ही दिन पहले उनकी डेथ हो गई थी। इसे जो है महेंद्र बोहरा ने प्रोड्यूस किया था और जैसे कि मैंने आपको बताया अनु मलिक का इसमें म्यूज़िक था। कैसेट के पीछे इस तरफ जो है आप अनु मलिक की तस्वीर भी देख सकते हैं। जैसे कि उस समय ट्रेंड था, म्यूज़िक डायरेक्टर्स की जो तस्वीर है वो कैसेट के ऊपर दिखाई जाती थी। कैसेट्स का ये जो बैक साइड है इस पे आप गानों के टाइटल देख सकते हैं, साइड ए साइड बी दोनों तरफ के जो गाने हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर हम कैसेट खोलें तो ये मिड 90s का, जैसे मैं पहले भी बता चुका हूँ, टिप्स का वाइट कलर का कैसेट है ये। ये बहुत मजबूत कैसेट होता था जो ये वाइट कलर का आता था और बिल्कुल नया कैसेट है ये, शायद कुछ ही बार इसे हमने सुना होगा। और अंदर के जानिब से भी ये कैसेट, इसका हार्ड कवर जो है देख लीजिए कितना शाइनी है, थोड़ी बहुत धूल इस पे लगी है, वरना ये बिल्कुल एकदम नया झकास जिसे हम कहते हैं, नया झक वो है। और इसका कवर मेरे ख्याल से मेरे पास जितने भी कैसेट्स हैं हमारे पास, उनमें सबसे अच्छे कवर्स जिन कैसेट्स के हैं जो बहुत अच्छे हैं, उनमें से एक टक्कर का ये ऑडियो कैसेट भी है। ऐसा लगता है जैसे कि ये आ, हाल फिलहाल में कंपनी से बनकर आया है, लेकिन 30 साल पुराना ये कैसेट है और 30 साल पुराना ये कवर है। आ, शुक्र है कि इसका कलर अभी तक फेड नहीं हुआ है। अभी तक जो कवर है उस पर जो पोस्टर है वो आ, कलर्स इसके साबुत है, एकदम चकमक। जैसे कि उस टाइम पे हमने ट्रेंड देखा है कि जो आने वाली फिल्में होती थी म्यूज़िक कंपनी की, उसकी वो लोग प्रमोशन भी करते थे। और इसमें आपको जो है संजय कपूर और जूही चावला की जो फिल्म है कर्तव्य, उसका पोस्टर आप देख सकते हैं। इसमें संजय कपूर है, जूही चावला है, दिलीप सेन, समीर सेन का इसमें म्यूज़िक था। तो ये जो फिल्म है ये टक्कर के साथ इसका प्रमोशन इस कवर पे हुआ है। अंदर की तरफ अगर हम देखें तो यहाँ पर पूरे गानों की डिटेलिंग मिलेगी, साइड ए के गाने क्या है, साइड बी के गाने क्या है, सिंगर्स कौन है और किसने उन्हें लिखा था। और अब इसके म्यूजिक की बात करते हैं तो साइड ए का जो पहला गाना है वो है एल्बम का सबसे बड़ा हिट गाना, जो आज भी सुपर हिट है, पॉपुलर है और अभिजीत के गाए कुछ सबसे कमाल के गानों में से है। उनका साथ इस गाने में दिया था Alka Yagnik ने। इस गाने को लिखा था Maya Govind ने और ये गाना था Aankhon Mein Base Ho Tum.
Aankhon Mein Base Ho Tum, हाँ Aankhon Mein Base Ho Tum, तुम्हें दिल में छुपा लूंगा। Aankhon Mein Base Ho Tum, तुम्हें दिल में छुपा लूंगा, जब चाहो तुम्हें देखूं आईना बना लूंगा। हे हो हे, Aankhon Mein Base Ho Tum, तुम्हें दिल में छुपा लूंगा, जब चाहो तुम्हें देखूं आईना बना लूंगा, Aankhon Mein Base Ho Tum.
दूसरा गाना जो है वो Kumar Sanu और Alka Yagnik की आवाज़ में एक डुएट है। आ, ये गाना था Dil Gaya Haanthon Se और इसे लिखा था Rani Malik ने।
Dil Gaya Haanthon Se अपने एक जरा सी बात में, Dil Gaya Haanthon Se अपने एक जरा सी बात में, Dil Gaya Haanthon Se अपने एक जरा सी बात में, हम तो पागल हो गए प्यार की शुरुआत में, हम तो पागल हो गए प्यार की शुरुआत में।
साइड ए का तीसरा गाना है My Name Is Laila. ये गाना मुझे बिल्कुल याद नहीं और ना ही इसकी धुन याद है। ये Sapna Mukherjee ने गाया था और इस गाने को लिखा था Rahat Indori साहब ने।
My name is Laila, my name is Laila, मेरा नाम लैला, मेरा नाम Laila, love me oh love me, love me oh Laila, मेरी उम्र मेरी उम्र मेरी उम्र सोलह साला सोलह साला सोलह साला।
साइड ए का चौथा गाना है Palkein Ho Khuli Ya Bandh सनम। ये जो गाना है ये एल्बम का दूसरा सबसे पॉपुलर गाना था और आज भी ये गाना पॉपुलर है, आज भी हिट है। इस गाने को Kumar Sanu और Alka Yagnik ने गाया था और लिखा था Rani Malik ने।
Palkein Ho Khuli Ya Bandh सनम, तेरी तस्वीर दिखाई दे, पलकें हो खुली या बंद सनम, तेरी तस्वीर दिखाई दे, मेरा नाम पुकारे जब कोई, मुझे तेरा नाम सुनाई दे।
Palkein Ho Khuli Ya Bandh सनम, दरअसल अनु मलिक की ये जो कंपोजिशन थी ये ओरिजिनली उन्हीं की एक फिल्म थी 1988 की फांसी के बाद। उसमें उन्होंने एक गाना बनाया था महबूब मेरे, जिसे लता मंगेशकर जी ने गाया था और ये गाना हेमा मालिनी और शत्रुघ्न सिन्हा जी पे फिल्माया गया था और उस दौर में ये गाना भी काफ़ी पॉपुलर था। तो टक्कर में उसी ट्यून को थोड़े बहुत फेरबदल के बाद अनु मलिक ने इस्तेमाल की थी और इस बार भी ये पसंद की गई।
मैं देखूं जब जब आईना, मुझे तेरा ही चेहरा दिखता है, हो गया मैं बिल्कुल पागल, हर कोई बस ये कहता है, महबूब तुम्हारे चेहरे पर मुझको तो नज़र खुदाई दे। मेरा नाम पुकारे जब कोई, मुझे तेरा नाम सुनाई दे।
तो दोस्तों ये थी साइड ए के गानों की बात। अब बढ़ेंगे साइड बी की तरफ और साइड बी का पहला गाना था Love Is Mad. ये गाना भी मुझे बिल्कुल याद नहीं, इसे गाया था Alisha Chinoy जी ने। अनु मलिक के कुछ न कुछ गाने उस दौर में अलीशा गा ही रही थी और इसे लिखा था Dev Kohli ने।
लव इज़ पेन, दर्द होता है प्यार में। लव इज़ मैडनेस, जान जाती है प्यार में। लव इज़ पेन, दर्द होता है प्यार में। लव इज़ मैडनेस, जान जाती है प्यार में।
साइड बी का दूसरा गाना है Aankhon Mein Basaya Tha. ये दरअसल साइड ए का जो गाना था अभिजीत की आवाज़ में Aankhon Mein Base Ho Tum, उसी का एक और वर्जन है जो Kumar Sanu की आवाज़ में है। इसे लिखा था Maya Govind ने। दोस्तों उस दौर में Sunil Shetty की बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं जिसमें अभिजीत के जो गाने थे उनका एक वर्जन जो है म्यूज़िक डायरेक्टर्स जो है वो Kumar Sanu से भी गवाते थे। एक गाना और आपको बहुत पॉपुलर याद दिला दूं जो धड़कन फिल्म में था, वो गाना था तुम दिल की धड़कन में रहते हो, जिसे अभिजीत ने भी गाया था और सानूदा ने भी गाया था। तो उसी तरह यहाँ पर ये गाना अभिजीत ने भी गाया है और एक वर्जन इसका सानूदा की भी आवाज़ में है। तो प्रदीप जो है एक बार हमें सानूदा की आवाज़ वाला वर्जन भी सुनाएंगे।
Aankhon Mein Basaya Tha, तुम्हें दिल में छुपाया था। Aankhon Mein Basaya Tha, तुम्हें दिल में छुपाया था। जब चाहो तुम्हें देखूं, आईना बनाया था। हे हो हे हे, Aankhon Mein Basaya Tha, तुम्हें दिल में छुपाया था। जब चाहो तुम्हें देखूं, आईना बनाया था। आंखों में बसाया था।
तो दोस्तों साइड बी का तीसरा और इस एल्बम का आखिरी गाना है Teri Aankhon Ne Aisa Kamaal किया। ये गाना जो है Kumar Sanu और Alka Yagnik जी ने गाया था और इसे लिखा था Nawab Arzoo ने।
Teri Aankhon Ne Aisa Kamaal किया है, Teri Aankhon Ne Aisa Kamaal किया है, मुझसे मिल मिल के मुझसे मिल मिल के, मुझसे मिल मिल के मेरा बुरा हाल किया है, तेरी आँखों ने ऐसा कमाल किया है, तेरी आँखों ने ऐसा कमाल किया है, मुझसे मिल मिल के, मुझसे मिल मिल के, मुझसे मिल मिल के मेरा बुरा हाल किया है।
दोस्तों, अनु मलिक उन कमाल के कंपोजर्स में से एक है जिन्होंने बहुत ही लाजवाब शायरों और गीतकारों के साथ काम किया है, चाहे वो उनका लेट एटीज़ का काम हो या फिर 90s का। उनके एल्बम्स में जो है बहुत सारे गीतकार, शायर जो है वो गाने लिखते थे। अब जैसे इसी एल्बम को अगर हम ले लें तो इसमें Rahat Indori और Nawab Arzoo जैसे आला दर्जे के शायरों ने गीत लिखे हैं और इसके अलावा Dev Kohli, Rani Malik और Maya Govind जैसे गीतकार भी इस एल्बम से जुड़े हुए हैं। और केवल ये एल्बम ही नहीं, उस दौर के बहुत बहुत सारे एल्बम्स जो है अनु मलिक के, उसमें आपको बहुत आला दर्जे के राइटर्स, गीतकार मिलेंगे। इसीलिए उनके गीतों की जो क्वालिटी है, जो शब्द है, जो अल्फाज है, वो इतने बेहतरीन होते हैं। टक्कर जो है वो हॉलीवुड फिल्म अनलॉफुल एंट्री पर बेस्ड थी और इसी पर बेस्ड, इसी प्लॉट पर बनी एक और फिल्म थी उस दौर की, फरेब, जिसके म्यूज़िक पे हमने पहले भी बात की है। तो टक्कर जो है वो बॉक्स ऑफिस पर बहुत ज़्यादा कामयाब नहीं थी, एवरेज थी। इस फिल्म के प्रमोशन को लेकर Sunil Shetty जो है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं थे, वो इसका प्रमोशन नहीं करना चाहते थे क्योंकि उन्हें लगता था कि ये एक लेट लतीफ़ और पिटी हुई फिल्म है। जबकि उस दौर में Sunil Shetty की जो लगातार फिल्में आई हैं, जो हिट भी रही और जो फ्लॉप भी रही, उनमें इस फिल्म को कमर्शियली तो उतनी सक्सेसफुल नहीं मिली थी, लेकिन क्रिटिकली इस फिल्म को बहुत पसंद किया गया था। और Sunil Shetty ने ये बात बाद में जाहिर भी की, मानी भी कि इस फिल्म को, उनकी इस फिल्म को ज़्यादा क्रिटिकली अक्लेम्ड उस समय किया गया था उनकी बाकी फिल्मों के मुकाबले। तो दोस्तों, Cassette Classics में आज हमने बात की फिल्म टक्कर की। इस पूरे एल्बम में जो है एक गाना Aankhon Mein Base Ho Tum वो डोमिनेट करता है। बाकी गाने भी एल्बम के अच्छे हैं, लेकिन ये गाना जो है ये समय की कसौटी पर खरा उतरा है, इसीलिए आज भी लोग इसे सुनते हैं और इस एल्बम को इस गाने की वजह से जानते हैं। प्रदीप, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जो आप हमारे साथ जुड़े। बातचीत का ये सिलसिला Cassette Classics में ऐसे ही जारी रहेगा। अगले एपिसोड में किसी और फिल्म पर हम बात करेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। बहुत बहुत अपना ख्याल रखिए और बहुत बहुत शुक्रिया आपका।